Dosto आज की इस video के अंदर मैं आपको बताऊंगा pan card 2.0 के बारे में। काफ़ी पर्सन ये जानना चाहते हैं कि पैन कार्ड जो 2.0 जो नया यहाँ पर आया है वो हमें कैसे मिलेगा, हमें अप्लाई करना पड़ेगा या बिना अप्लाई किए हमारे एड्रेस पर खुद आएगा, और क्या हमें इसका पैसा देना पड़ेगा, क्या इसमें पैसे भी लगेंगे या नहीं, या हमें फ्री में मिलेगा। तो काफ़ी लोगों ने जो है यहाँ पर मुझे मैसेज किए हैं इसके बारे में जानकारी लेने के लिए। तो आज की इस video के अंदर मैं आपको यही बताऊंगा कि ये जो 2.0 पैन कार्ड यहाँ पर आने वाला है ये आपको कब और कैसे मिलेगा, इसको ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ेगा या आपको खुद से ये मिल जाएगा। अगर आप इसके बारे में एक पूरी जानकारी चाहते हो तो इस video के अंदर आपको बने रहना है, एंड तक देखना है, स्किप करके नहीं देखना है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए। मेरा नाम है शाहिद और आप देख रहे हैं Shahid S S YouTube channel. Channel पर नए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर लो ताकि आने वाली मेरी वीडियो का अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। काफ़ी लोगों का एक सवाल है, वो ये कह रहे हैं कि क्या हमें ये पैन कार्ड जो है download करना पड़ेगा। तो मैं आपको बता दूं, नहीं, ये download नहीं होगा। काफ़ी लोग ये कह रहे हैं कि क्या इस पैन कार्ड का पैसा देना पड़ेगा या पैसे दे के मिलेगा। तो मैं आपको बता दूं, ये बिल्कुल फ्री में आपको मिलेगा, आपको इसमें कोई भी पैसा नहीं देना पड़ेगा। हाँ, अगर आपने न्यू अभी तक नहीं बनवाया है, आप फर्स्ट टाइम अपना पैन कार्ड बनवा रहे हो तो आपकी फीस लगेगी और आपके घर पर बाई पोस्ट यही वाला पैन कार्ड आपको मिल जाएगा 2.0, ठीक है। लेकिन अगर आपके पास में पहले से बना हुआ है और आपके पास में पुराने वाला है तो आपको कोई पैसा नहीं देना है, आपको फ्री में ये पैन कार्ड मिल जाएगा। कुछ लोगों का सवाल ये भी है, जो पुराना पैन कार्ड है उसका क्या होगा। तो पुराना जो पैन कार्ड है फिर वो नहीं चलेगा, आपको नया वाला ही यहाँ पर यूज़ करना पड़ेगा। जहाँ कहीं भी आपको यूज़ करना हो पैन कार्ड तो आपको ये जो QR code wala pan card आने वाला है यही आपको जो है यूज़ करना पड़ेगा, पुराने वाला फिर नहीं चलेगा, ठीक है। अब बात यहाँ पर आती है, जो लोग कह रहे हैं कि भाई हमारे पैसे लगेंगे या हमें खुद अप्लाई करना पड़ेगा, तो ये अप्लाई के बारे में अभी इस पर कोई अपडेट नहीं आई है, कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं आई है अब अप्लाई को लेकर के। ये कहाँ से अप्लाई होगा, एनएसडीएल से होगा, यूटीआई से होगा या फिर कोई और तरीका इसका बनाया जाएगा, अभी कोई भी अपडेट नहीं है। जैसे इस पर कोई अपडेट आती है हम वीडियो बना करके आपको बताएंगे जरूर। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी, आपको पसंद आए तो उसको लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।